Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टडी विद BUDDHASEN के यूट्यूब चैनल पर। O level july exam 2022 की तैयारी कर रहे सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास हम लेकर आए हैं। इसके पहले हमने M2R5 यानी वेब डिजाइन एंड पब्लिशिंग के सारे वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। आज हम स्टार्ट करेंगे M4R5 के सभी क्वेश्चन। आज की पहली क्लास है जो आपकी M4R5 की है। इसमें हम आईओटी को पढ़ेंगे यानी introduction to internet of things and its application. चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आपको पता है, आपका एग्जाम July Exam 2022 आपका अगस्त में होने वाला है। प्रैक्टिकल आपका 31 जुलाई से शुरू होगा। अगर नहीं पता है आपको तो ये जानकारी आपको ध्यान देनी है। पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, A M Q P stands for, इसका पूर्ण रूप आपको बताना है ए एम क्यू पी का। तो ए एम क्यू पी का पूर्ण रूप आपका हो जाएगा एडवांस मैसेज क्यूइंग प्रोटोकॉल। तो आपका option number B right answer हो जाएगा। आपको याद रखना है ए एम क्यू पी का पूर्ण रूप एडवांस मैसेज क्यूइंग प्रोटोकॉल। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, I D E का पूर्ण रूप क्या है? I D E का पूरा नाम आपको बताना है। तो इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, ये I D E का पूरा नाम होता है। तो I D E का जब भी आपसे पूरा नाम पूछा जाए तो आपको ध्यान देना है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, तो आपको याद रहे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, कौन सी एक टीसीपी आईपी मॉडल की विशेषता नहीं है? कौन सी टीसीपी आईपी मॉडल की विशेषता नहीं है? तो कनेक्शन उन्मुखी प्रोटोकॉल, ये इसकी विशेषता है टीसीपी आईपी मॉडल की। प्रवाह नियंत्रण लागू करता है। तो यहाँ आपसे पूछा गया है कौन सी टीसीपी आईपी मॉडल की विशेषता नहीं है। तो अविश्वसनीय, अनरिलेबल, ये आपका अविश्वसनीय मॉडल की विशेषता नहीं होती है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। यहाँ नहीं पूछा गया आपको, तो निगेटिव आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी चीजें किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व विकास पर प्रभाव डाल सकती है? शारीरिक और मानसिक क्षमता, स्वास्थ्य और शारीरिक रूप रंग, त्वचा का रंग और लिंग, ऑल ऑफ द एबव, यानी उपरोक्त सभी।
तो सभी चीज़ें व्यक्तित्व विकास पर प्रभाव डाल सकती हैं, चाहे आपका शारीरिक और मानसिक क्षमता हो, स्वास्थ्य और शारीरिक रूप रंग हो, त्वचा का रंग और लिंग हो, तो आपका option number D right answer हो जाएगा, ऑल ऑफ the above, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं, यदि आपको प्राप्तकर्ता का नाम नहीं पता है तो आप पत्र को कैसे बंद करेंगे? सप्रेम आपका, भवदीय स्नेहपूर्वक आपका, यानी with love your sincerely your faithfully affectionately yours. यदि आपको प्राप्तकर्ता का नाम नहीं पता है तो आपको पत्र को कैसे बंद करेंगे? तो आप भवदीय लिख करके your faithfully लिख करके पत्र को बंद करेंगे। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, स्वचालित रूप से संचार करने के लिए आईओटी से जुड़े उपकरणों की भारी संख्या इसे कहा जाता है। हमने वीडियो की स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया था, आईओटी का पूरा नाम आपसे पूछा जा सकता है आपकी एग्जाम में। तो आईओटी का मतलब होता है internet of Things, तो आपको ध्यान देना है। यही आपका फर्स्ट क्लास हमने जो शुरू की है, introduction of to internet of things and its application. तो इसके बारे में आपसे पहले ही क्वेश्चन जैसे आईओटी यहाँ पे आपको मिला है, इसका फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो internet of Things आपको ध्यान देना है। चलिए क्वेश्चन पे चलते हैं। स्वचालित रूप से संचार करने के लिए आईओटी से जुड़े उपकरणों की भारी संख्या को कहा जाता है। तो इसको कहा जाता है एम टू एम यानी machine to machine. Option number B right answer हो जाएगा। स्वचालित रूप से संचार करने के लिए आईओटी से जुड़े उपकरणों की भारी संख्या को M to M machine to machine कहा जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है आईओटी सिक्योरिटी मैनेजमेंट यानी कि आईओटी सुरक्षा प्रबंध में शामिल है, इंक्लूडेड है। आईओटी सिक्योरिटी मैनेजमेंट इंक्लूडेड के बारे में आपको बताना है, इसमें क्या-क्या प्रबंधन में शामिल होता है आईओटी में। तो हार्डवेयर के साथ सुरक्षा, सिक्योरिटी विद हार्डवेयर आपका सही जवाब होगा। सुरक्षा प्रबंध में शामिल आपसे पूछा गया है, तो आपका हार्डवेयर के साथ सुरक्षा, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, आईओटी डेटा स्केलेबिलिटी में कौन शामिल है? आईओटी डेटा स्केलेबिलिटी में कौन शामिल है आपको बताना है। प्रोटोकॉल अमूर्तन, सरल और तेज संस्थापन, हार्डवेयर के साथ सुरक्षा, डाटा स्टोरेज। तो आईओटी डेटा स्केलेबिलिटी में डाटा स्टोरेज शामिल है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, आईओटी में सभी उपकरणों को जोड़ने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? TCP IP network, UDP, HTTP. पहले हम जान लेते हैं टीसीपी आईपी क्या है। तो टीसीपी का फुल फॉर्म आपके एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। तो टीसीपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसफ़र कंट्रोल प्रोटोकॉल, तो आपको ध्यान रखना है। और आईपी की बात करते हैं तो आईपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, तो सभी को ध्यान देना है आपको। अगर टीसीपी की बात की जाए, टीसीपी, तो आपको ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल ध्यान देना है। और आईपी की बात करें तो आपको इंटरनेट प्रोटोकॉल आपको याद रखना है। यूडीपी की बात कर लेते हैं, यूडीपी जो आपका लिखा गया है, हाँ आवाज़ क्लियर नहीं हो पा रही है, थोड़ा सा माइक में दिक्कत है। एचटीटीपी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और आपके एग्जाम में भी पूछा जाएगा। इसका फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो यहाँ आपको आईओटी में सभी उपकरणों को जोड़ने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है, ये आपसे पूछा गया क्वेश्चन है। तो आपका टीसीपी आईपी, ये आपका आईओटी में सभी उपकरणों को जोड़ने के लिए प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है टीसीपी आईपी का। ये प्रोटोकॉल आपको ध्यान देना है जब भी आपसे पूछा जाए आईओटी में सभी उपकरणों को जोड़ने के लिए टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, निम्न ऊर्जा रेडियो संचालन को सपोर्ट करता है। निम्न ऊर्जा रेडियो संचालन को सपोर्ट करता है I E T F, L O वे PAN, I E F T, को एप, रेफिड एन एफ सी या ब्लूटूथ। तो निम्न ऊर्जा रेडियो संचालन को सपोर्ट करता है आपका ब्लूटूथ। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो इस तरह आपके टॉप टेन क्वेश्चन पूरे होते हैं इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तभी आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना है, वरना इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। मिलेंगे नेक्स्ट अगले वीडियो में। Thank you for watching.